जैश्री महांकाल, जैश्री महांकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपने चनल में बहुत स्वागत है और बहुत ही आभारे आज हम बात करने वाले हैं कि चुपचाप अपने घर से यह चीजे निकाल दे अगर आप यह चीजे निकाल देंगे तो आपके घर में लक्षमी का वास धरिदरता और अपयास और धन के हानी और यह जितनी भी परिशानी से अगर आप जूज रहे हैं तो एक नया पोजिटिविटी आएगा और एक सकारत्मक बतला होगा तो इस वीडियो का पूरा और अंत तक देखें एक एक बातों को बहुत गंभीरता से समझें दोस्तों क्योंकि यह वीडियो देखने के बाद आपके जिवन में बहुत सी चीजे पॉजिटिव सकारत्मक होने वाली है इस वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले मैं एक छोट अब भॉले नात को कोई साभी एक नाम जरूर लिखें ताकि मुझे अच्छा लगे और इस भाने मिश्वर का नाम ले पाएं अपनी कुल्डी का आइनालिसिस करवाना चाहते हैं तो इसक्रीन पर नंबर चली रहे हैं आब वाट्सप पर अपोर्मेंट ले ले और मुझसे के बात आप कर सकते हैं अब आते हैं मुद्दे के उपर हम कि हमारे घर में हम ऐसी कौन कौन से चीजें जो हमें हटा देना चाहिए चुप चाप जिनसे बहुत सारी चीजे पोजिटिव हो सकती है दोस्तो अभी भी में निवेदन कर रहा हूं इस युडियो को यहां से पू कि हमारे घर में जो भी अनुपयोगी चीजे हैं जिसे हम कबार कहते हैं जो अनुपयोगी चीजे जिनको हम जबरिन समाल के रख रहे हैं पीज दोस्तो आप उन पूरे कबारों को चितनी ज़एद हो सके अनुपयोगी है उसे बाहर कर दे क्योंकि उसमें नेगिटिविटी नकारत्मक्ता है वो नकारत्मक्ता से हम छूट कारा नहीं पा रहे हैं बार बार हमें वो चीज़े डिस्टप कर रही है दूसरी जो बात है वो है घर में अनूपयों की बहुत सारी तस्वीरे होती है हम बहुत सारी तस्वीरे अनूपयों की घर में लगा लेते हैं जिनका कितने वजए है कि हर एक वस्तु का अपना ने वाइबरेशन है उसका और वह वाइबरेशन जो है हम नेगेटिव पॉज़िएवे हम खुद आप्ज़व नहीं कर पा सकते तो अधिकतर ये नेगेटिव चीजे हो जाती है लिए इस वज़े से हमें घर में कहीं बार हमें खुद को नेगेटिविटी फील होती तो प्लीज पॉज़िटिवीटी माहौल बनाने के लिए घर में साप, सफाई, कई बार रंग, रोगन भी रंग पुटाई करें और कई बार कबार को भार करें और जो भी अनूपयों की चीज़ें उन्हें बिल्कुल जो यूजलेस है जिनका कोई मतलब नहीं है उन्हें घर में रखकर बजन और नेगिटिविटी न बढ़ा है तो कि चलती ही चीज़े सकारत्मक रेती है इसके अलावा दोस्तों एक बात अपने मन से ये चीज़े निकाल दे अपने मन से ये चीज़े जरूर निकाल दे जो भी negativity है कि कहीं बार लोगों को एक भ्रहम हो जाता है कि ऐसा है यह है वो है उन भ्रहमों को भी अपने मन से निकाल दे कुछ नहीं करना है अपने घर में आपको ओनमाशिवय का जाब continue करते रहें और अपने घर में आप पूजा पाट तो करते हैं तो उससे बहुत positivity आती है बस सिर्फ basic जो चीज़े मैंने चुपचा भटाने के लिए कहा है उन चीज़ों को आप हटा ले वो आपके लिए बहुत ज़्यादा positive रहेंगी सकारात्मक रहेंगी इसके अलावा दोस्तों आपको कहीं भी किसी भी उशे को लेकर डरने के और घबरानी की आवशक्ता नहीं है तो कि ये भी जितनी भी कबार जितनी भी अनूपियों की चीज़े हैं ये negativity फिलाते हैं और हम हमारे माहौल को हमारे घर में एक positivity का माहौल रखना चाहते हैं यही एक सरल तरीका एक आसान तरीका जैश्री महाकर